मुख्य मंत्री रविंदर चौबे भी माजूद रहे और मंत्री चौबे से खास बात्चित की स्वासमवादाता रुपेश कुपता ने हज़ार की भीड इस बात को दरसाती है कि लोगों की आस्था कितनी है और मैं देख रहा हूँ अभी मानने मुख्यमंतरी जी को लगबग एक गंटा हो गया है लोगों की बेक्तिकत समस्या है किसी को साधी के लिए ज़रत है किसी को आर्थिक साहता की ज़रत है किसी को इलाज क हमों कि मुख्यमंत्री जी को सीधह लोग आविदन दे रहें और इस पर स्रूप से मानने मुख्यमंत्री जी जहां ज़रत है कलेक्टर को निर्देश दे रहें विभागी अधिकारियों को निर्देश दे तक पहुंच रही तो इसका मतलब यह है कि अधिकारी ठीक से काम नहीं कर रहे हैं। इस सौपाल में हमने देखा कि कई लोग छोटी समस्या लेकर के पहुंच है। कुछ समस्या हैं रहती हैं जो पेंडेंसी जिसमें ज्यादा हो जाती है, लेंड का डिस्पूट है, डिमांड होता है, जैसे बिजली का पोल हटाना है। अब ग्रामेडों को विभाग ने एस पर नौम से लिखा कि एक पोल हटाने में इतना खर चायेगा। लेकिन उस ग्राम वासी को ये भरोसा है कि माननी मुख्यमंत्री जी के पास हम जाएंगे, तो हमारी समस्या का निदान हो जाएगा। और माननी मुख्यमंत्री जी जिस उदारता से उनका एपलिकेशन में कारवाही कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि ये पेंडेंसी इस परकार की जो है, जो डिस्पूट है, जो लेट हो गया, जो जिसमें विलम हुआ, उसका भी निराकरन मुख्यमंत्री जी की इस चौपा किया जाए, और सबसे ज़्यादा एपलिकेशन में देख रहा था, रायपूर, बलोदा बजार और जांजीर जी ले से नर्वा-गर्वा-गुरुवा-वारिक अंतरगत गोठान निर्मान करने का और नाला के संधारन करने के एपलिकेशन माननी मुख्यमंत्री जी को प्रा